दोस्तो अगर आप online या offline एक TV लेने का मन बना रहे हैं या आपका कोई दोस्त या relative एक new TV लेना चाहता है तो आपको online या offline तीन तरह के options मिलने वाले हैं नंबर एक standard TV, नंबर second smart TV और नंबर third android TV दोस्तो आज की वीडियो में हम इसी topic पर बात करने वाले हैं कि इन तीनो तरह की TV में क्या difference होता है और अगर हमें market में से कोई एक TV लेना पड़े तो इन तीनो टीवी में से किस TV को ज़्यादा preference देनी चाहिए आप में से कुछ दोस्तो को ये लगता होगा कि smart TV और android TV एक ही बात होती है पर दोस्तो ऐसा नहीं है दोनो टीवी में कुछ differences होते हैं उसके बारे में भी मैं आपको complete detail के साथ आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तो वीडियो के last में मेरा opinion होगा कि अगर तीनो टीवी में से कोई एक टीवी चूज करनी पड़े हैं तो मैं कौन सी टीवी को चूज करूँगा तो दोस्तो इससे पहले हम वीडियो को आगे बढ़ाएं कर लिजी आपके चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने चैनल को अल्रेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक करना नहीं बुलिएगा तो बिना किसी देरी के start करते हैं आज के वीडियो topic को सबसे पहले बात कर लेते हैं standard TVs की standard TVs की बात आती है तो दोस्तो standard TV basic TV का ही काम करती है जिसे आप setup box से connect करकर normal TV के चैनल को देख सकते हैं इसके लावा आप pen drive या memory card लगा कर उसके USB port में आप videos को, audios को या photos को उस TV में play कर सकते हैं इसके लावा उसमें HDMI के ports भी मिलते हैं आपको TV में जिससे आप playstation या computer जैसी external devices को connect करके उस TV में use कर सकते हैं यह LED TV आपको तीन अलग-लग options में मिलने वाली है नमबर एक HD radio resolution के साथ, नमबर दो full LED resolution के साथ और नमबर थट 4K display panel के साथ आज की डेट में अगर आप 32 इंच की standard LED TV लेना चाहते हैं तो आपको 6-7000 रुपर में मिल जाती है जिसमें आपको कम से कम एक साल की warranty तो मिलती ही है चलिए अब बात कर लेते हैं next TVs के बारे में जो कि है smart TVs Smart TVs की बात करें तो दोस्तों आज की डेट में smart TVs का बहुत ही जादा चलन हो गया है क्योंकि एक normal smart TV अगर आप लेना चाहते हैं तो 8,000 से मिलना start हो जाती है एक smart LED TV में standard TVs ऐसे basic switches तो होते ही हैं means आप उसमें setup box या आप external USB device connect कर सकते हैं इसके लावा इसके अंदर आपको pre-install apps में मिलती हैं जैसे YouTube, Netflix, Hotstar, Amazon Prime और भी बहुत सी apps आपको मिल जाती हैं इसके अंदर pre-install जिसे आप अपने internet से live streaming करके देख सकते हैं चाहे वो आपका internet हो broadband गर में लगा हुआ चाहे वो आपके mobile के hotspot से चलाया गया हो इसके लावा mostly smart TVs में car screen का फीचर होता है जिससे आप अपने mobile की screen को direct TV में देख सकते हैं और mobile में यूज होने वाले content को आप TV में direct देख सकते हैं आज कल MI, VU, iFalcon, Kodak, Thumbsun, Markyu जैसी TVs आप 10-20,000 रुपए के बीच में काफी अच्छे options प्रोवाइड करती है Smart TV लेते टेम दोस्तों एक बात का जरूर दियान रखना कि कम से कम आपके गर में अच्छा internet connection हो तब ही smart TV के साथ जाना, otherwise smart TV लेने का कोई फाइदा नहीं मनेगा आपको चलिए अब बात कर लेते हैं next TVs की जोकी आती है Android TV दोस्तों Android TV smart TV की तरह ही होती है बट वो smart TV से जादा अच्छे features के साथ आपको मिल जाती है इसमें आपको YouTube, Netflix, Hotstar, Amazon Prime जैसी वीडियो की apps को मिलेंगी ही इसके लावा इसके अंदर आपको Android Play Store भी मिलता है जिसमें आप extra apps को या games को भी install कर सकते हैं और उन apps या games को play कर सकते हैं अपनी smart TV के अंदर इसके लावा उस TV में आपको Google Assistant का feature भी मिलता है जिससे आप अपने TV को voice command दे सकते हैं जिससे channel को change करना, volume को increase या decrease करना, इसके लावा weather information और भी journal knowledge की बहुत सी बातें आप direct internet पे surf कर सकते हैं Google Assistant के through आज कल की mostly Android TVs के remote में ही voice command का feature होता है लेकिन अगर किसी Android TV के remote में आपको voice command का button नहीं मिलता तो आपको इसके लिए भी कोई tension लेने की जुरूत नहीं है आप अपने mobile के अंदर Android remote नाम की app को install करके भी voice command अपनी Android TV को दे सकते हैं Android TV होने का फायदा ये भी होता है दोस्तों कि इसमें आपको सभी updates बहुत ही जल्दी मिलते हैं और TV के features भी लंबे समय तक काम करते रहते हैं क्योंकि उसमें updates मिलते रहते हैं Android TV में Google Chromecast का भी feature होता है जिससे आप mobile की screen को आप अपनी TV screen पर भी play कर सकते हैं means mobile के total content को आप TV में play कर सकते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं smart TV और Android TV में फरक क्या होता है तो smart TV और Android TV में सबसे बड़ा फरक यही होता है कि smart TV में आप pre install apps को ही use कर सकते हैं अगर आप उसमें extra apps चलाना चाते हैं तो mostly apps जो भी आप इसमें install करोगे तो वो unsported ही मिलने वाले हैं आपको और smart TV में आपको Google Play Store या Google Assistant जैसे feature नहीं मिलते हैं जबकि Android TV में आपको सबसे बड़ा फायदा यह है कि उसमें आपको Google Play Store और Google Assistant का feature मिलता है Google Assistant feature होने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको remote में type करने में जो problem आती है Google Assistant से सरफ बोलने पर ही वो TV में type हो जाएगा और उस feature को Android TV में search भी कर सकते हैं हम इसके लावा Android TV में updates भी बहुत जल्दी मिलती हैं और कुछ extra apps को भी Android TV में हम चला सकते हैं क्योंकि वो TV fully Android होती है इसके लावा आप Android TV के अंदर web browsing भी कर सकते हैं आज की date में MI, iFalcon, Wii U, Motorola जैसे brand हमें काफी अच्छी Android TV स्प्रवाइट कर रहे हैं और उनकी price end भी 15,000 से नीचे start हो जाती है अब बात करें मेरे opinion की तो मेरा opinion ये कहता है कि अगर आपके पास अच्छा internet connection है तो आप smart TV के जगह पर Android TV के साथ जाहिए Android TV को preference देने का कारण ये है कि उसके अंदर आपको Android Play Store भी मिल जाता है इसके लावा आपको Google Assistant का feature भी मिल जाता है इसके लावा आपको इसके अंदर updates भी बहुत जल्दी मिलेंगे compared to smart TV से पर दोस्तो अगर आपके पास internet connection नहीं है तो आप standard TV ले सकते हैं जिससे आप TV के basic features को तो यूज कर ही पाएंगे दोस्तो आपसे है एक question कि अगर आपको standard TV, smart TV और Android TV में से कोई एक TV लेना पड़े तो वो कौन सा TV लेंगे और अगर आपकी नजर में कोई smart TV या Android TV है तो उसका model number भी comment section में जरूर लिखिए तांकि हमारे viewers को पता लग सके उनके feedback के बारे में तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे लाइक अडिस लाइक करके आपना feedback दीजिएगा अपने दोस्तों के शेर कीजिएगा और चैनल को subscribe करना नहीं बूलिएगा thank you so much have a good day